नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बनाएंगे पठानी kurta style, जिसके लिए मैंने 2.5 मीटर कॉटन फैब्रिक लिया है। ये kurta style अभी काफ़ी फैशन में चल रहा है। आप इसे पैंट या प्लाजो के साथ ट्राई कर सकते हैं। इसकी पूरी डिटेल जानने के लिए वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। अब सबसे पहले कपड़े में से हम कुर्ते की लंबाई के हिसाब से कपड़ा निकालेंगे। देखिए ये कॉलर कुर्ती बनेगी, इसमें मैं कॉलर लगाऊंगी। तो देखिए ये मैंने बैक पैनल जो है, जितनी भी आपको लंबाई चाहिए उसमें 3 इंच ऐड कर लें। कुर्ती की लेंथ मैंने 44 इंच रखी है, तो यहाँ मैंने 47 लेंथ ली है। अब देखिए चौड़ाई कैसे लेनी है। हिप साइज़ और चेस्ट साइज़ दोनों में से जो साइज़ बड़ा है उसके हिसाब से यहाँ कपड़ा डबल फोल्ड ले लें। यहाँ मेरी हिप मेज़रमेंट 40 इंच है, तो उसके हिसाब से उसका चौथा भाग करके उसमें 2 इंच ऐड किया है। ये मैंने 12 इंच का डबल फोल्ड लिया है। अब देखिए यहाँ पर पहले इस तरीके से 1 इंच छोड़ दें। 1 इंच पे मैंने मार्क कर लिया है। अब इस मार्क के बाद हम यहाँ पर फ्रंट पैनल को सेट करेंगे। देखिए कॉलर कुर्ती अगर आप कट कर रहे हैं तो कॉलर कुर्ती की कटिंग एकदम परफेक्ट होनी चाहिए। अगर आप दोनों पैनल एक साथ ही कट करेंगे तो उसकी फिटिंग अच्छी नहीं आएगी। अब देखिए इसके हिसाब से जो फ्रंट पैनल है वो हमें 46 इंच लंबा लेना है और इसमें मैं फ्रंट स्लिट बनाऊंगी, तो फ्रंट स्लिट के लिए मैंने चौड़ाई में भी 2 इंच एक्स्ट्रा ले लिया है। ये पूरा हमारा फ्रंट स्लिट का कपड़ा है जो अंदर की तरफ फोल्ड होगा। अब देखिए ये बैक पैनल के ऊपर हम फ्रंट पैनल को इस तरीके से अच्छे से सेट कर लेंगे। अब देखिए मैं एक बार फिर से बता रही हूँ, जो बैक है वो है 47, फ्रंट है 46 इंच लंबा। अब देखिए जो बैक पैनल है उसके बंद वाली साइड फ्रंट स्लिट वाला कपड़ा रखना है और उसको अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है। इस तरीके से फोल्ड करके फिर हम कटिंग करेंगे। अब देखिए यहाँ से जो भी शोल्डर लाइन है, फुल शोल्डर लाइन वहाँ पे मार्क करेंगे। यहाँ मेरी 14 इंच है तो मैंने 7 इंच पे मार्क कर लिया है। अब देखिए वैसे हम आधा इंच ड्रॉप लेते हैं, मगर कॉलर कुर्ती में 1 इंच ड्रॉप लेना है। और उसके बाद जो भी आपने शोल्डर ली है उससे आधा इंच कम आर्म होल लेंथ के लिए मार्क करें। यहाँ 6.5 इंच पे मैंने मार्क किया है।
अब यहाँ से जो चेस्ट लाइन है उसका चौथा भाग कर लें। यहाँ मेरी चेस्ट लाइन है 38 इंच, तो उसका चौथा भाग करके और सिलाई का हमें एक्स्ट्रा लेना है। अब देखिए यहाँ शोल्डर पॉइंट से 14 इंच नीचे आएगी हमारी वेस्ट लाइन और 21 इंच नीचे आएगी हमारी हिप लाइन। अब यहाँ वेस्ट लाइन मेरी 32 है तो उसका चौथा भाग करके 8 इंच पे हम मार्क करेंगे और सिलाई का एक्स्ट्रा लेंगे। यहाँ जो हिप लाइन है वो है मेरी 40 इंच, तो उसका भी चौथा भाग करेंगे और सिलाई का एक्स्ट्रा लेंगे। देखिए इस तरीके से हम मार्क्स को मिला लेंगे। जो बाहर की तरफ मार्किंग है वहाँ पर हमें कटिंग करनी है। यहाँ आर्म होल का इस तरीके से शेप दे दें। अब देखिए यहाँ पर जो कॉलर की चौड़ाई है वो मुझे 3 इंच लेनी है, तो 3 इंच तक हम इस तरीके से इस शोल्डर स्लोप को मिला लेंगे। देखिए फ्रंट और बैक पैनल दोनों के स्लोप अलग अलग होंगे, दोनों शोल्डर स्लोप हमें इस तरीके से मिलाने हैं। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। देखिए इस तरीके से जो बैक पैनल है वो 1 इंच ऊंचा रहेगा और जब हम इसको जोड़ेंगे तो वो आधा इंच आगे की तरफ आएगा, तो हमारा आर्म होल राउंड है वो भी एकदम परफेक्ट बैठेगा। अब यहाँ पर फ्रंट पैनल में हम फ्रंट आर्म होल की कटिंग करेंगे। इस तरीके से आधे से 0.75 इंच अंदर की तरफ डीप मार्किंग कर लें और यहाँ फ्रंट पैनल में इस तरीके से कटिंग कर लें। यहाँ जो स्लिट का हमने फोल्ड रखा है वहाँ पर इस तरीके से मार्क कर लें। अब देखिए यहाँ पर जो स्लिट है वो मैंने गोलाई में बनाई है, तो उसके लिए पहले इस तरीके से एकदम स्ट्रेट में मार्क कर लें और यहाँ से इस तरीके से गोलाई बना दें। अब इसकी कटिंग कर लें। अब ये राउंडेड जो स्लिट है उसकी स्टिचिंग कैसे होती है उसके लिए आप वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। फ्रेंड्स अब हम स्लीव्स काटेंगे। स्लीव्स के लिए मैंने ये 4 फोल्ड कपड़ा लिया है। स्लीव्स की जो चौड़ाई है वो है 9.5 इंच और जो स्लीव्स की आपको लंबाई रखनी है उसमें हमें 4 इंच एक्स्ट्रा लेना है। पहले 3 इंच पे इस तरीके से मार्क कर लें, उसके बाद ये स्लीव्स की लेंथ है।
जिसमें हमें सिलाई का भी ऐड करना है। इसमें से 15 इंच स्लीव्स निकलेगी। अब देखिए 3.5 इंच ड्रॉप करना है। यहाँ से हम स्लीव कैप बनाएंगे। इस तरीके से स्लीव का शेप देना है और इसकी कटिंग कर लें। स्लीव्स में भी हम फ्रंट की कटिंग कर लेंगे इस तरीके से। अब जितना आपने फोल्डिंग का रखा है उतना फोल्ड करके यहाँ से जो स्लीव का साइज़ है उसमें सिलाई का ऐड करके इस तरीके से स्लांट में कट कर लें। अब हम पहले नेक लाइन की कटिंग कर लेंगे। देखिए ये मैंने दोनों पैनल्स को सेट कर लिया है। यहाँ गले की जो चौड़ाई है वो 3 इंच है। अब बैक पैनल में हमें चौथा इंच ऐड करना है। 3.25 इंच पे मार्क करें और 1 इंच लंबा इस तरीके से राउंड नेक कट कर लें। अब बैक पैनल को हटा दें। अब फ्रंट पैनल में हम यहाँ 3 इंच पे मार्क करेंगे। जो सेंटर है उसमें से आधा इंच एक्स्ट्रा लेके इस तरीके से फोल्ड कर लें। अब 3 इंच चौड़ा और 3 इंच लंबा हम इस तरीके से राउंड नेक कट करेंगे। ये फ्रंट पैनल के लिए है। अब इस तरीके से कट कर लें। जहाँ तक फोल्ड किया है वहाँ पे भी इस तरीके से एक कट लगा के मार्क कर लें। अब देखिए यहाँ पर जो स्लिट बनानी है उसके लिए जहाँ पे आपने कट लगाया है वहाँ तक इस कपड़े को आगे की तरफ फोल्ड कर लें। ये कपड़े का सीधा साइड है। अब देखिए यहाँ तक हम इस तरीके से स्टिच करके इस स्लिट को बंद करेंगे। यहाँ पे डबल स्टिच करके और जहाँ तक आपने स्टिच की है वहाँ पे एक कट लगा दें। कट लगाने के बाद इस स्लिट वाले कपड़े को हम अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे। इस तरीके से फोल्ड करने के बाद अब यहाँ से स्लिट के कपड़े को फिर से फोल्ड करके और यहाँ पर स्टिच कर लें और स्लिट बनाएं। फ्रंट पैनल के दोनों साइड को हमें इस तरीके से रेडी करना है। दोनों स्लिट्स हम इसी तरीके से तैयार कर लेंगे। देखिए स्लिट्स इस तरीके से बनेंगी। स्लिट्स बन चुकी हैं। अब एक साइड मैंने पॉकेट लगाया है, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी।
अब हम शोल्डर लाइन को जोड़ लेंगे, मतलब तीरे को जोड़ लेंगे। अब देखिए यहाँ व्यूअर्स को ये प्रॉब्लम आती है कि 1 इंच ऊंचा कट किया है तो यहाँ आर्म होल हमारा बिगड़ जाएगा, मगर देखिए इसको आर्म होल को हमें इस तरीके से सेट करके और बैक पैनल को आधा इंच आगे की तरफ लेना होता है। जब आप कुर्ती के साइड्स बंद करेंगे तो आर्म होल को अच्छे से मिला के और साइड्स बंद करें। अब हम पहले स्लीव्स बना लेते हैं। देखिए स्लीव्स के लिए मैंने ये साइज़ के हिसाब से 4 इंच लंबी एक स्ट्रिप ली है और ये बटन स्ट्रिप बनाने के लिए मैंने ये करीब 5.5 इंच लंबी और 4 इंच चौड़ी स्ट्रिप ली है। अब इसमें से हम पहले बटन स्ट्रिप बनाएंगे। इस तरीके से कटिंग करके इसको पूरे में स्टिच कर लें। इस तरीके से स्टिच करने के बाद स्टिक की हेल्प से इसे सीधा कर लें। अब हम स्लीव्स पे पहले ये स्ट्रिप को अटैच कर लेंगे। ये स्लीव्स को मैंने सीधा रखा है। इस स्ट्रिप को इस तरीके से लगाने के बाद इसको पूरा अंदर की तरफ फोल्ड कर लें। अब जब इसे फोल्ड करके स्टिच करेंगे तो बिल्कुल सेंटर में हमें ये बटन स्ट्रिप को फिक्स कर लेना है। देखिए इस तरीके से करीब आधा इंच अंदर की तरफ फोल्ड कर लें और स्लीव के बिल्कुल सेंटर में इस स्ट्रिप को अटैच कर लें। अब हम स्लीव्स को इस तरीके से बाहर की तरफ फोल्ड करेंगे और जो बटन स्ट्रिप लगाई है उसको भी बाहर की तरफ फोल्ड कर लें और यहाँ पर बटन लगा दें। दोनों स्लीव्स को सेम इसी तरीके से रेडी कर लें। अब हम यहाँ आर्म होल पर स्लीव्स को अटैच करेंगे। देखिए स्लीव्स को फिक्स करने के टाइम भी ये ध्यान रखना होता है कि दोनों फ्रंट कटिंग्स आमने सामने होनी चाहिए। कुर्ती में दोनों स्लीव्स हम इस तरीके से लगा लेंगे। अब देखिए ये जो फ्रंट स्लिट है इसको मैंने एक दूसरे के ऊपर चढ़ा के रखा है। अब हम साइज़ के हिसाब से दोनों साइड्स बंद कर लेंगे। देखिए एक साइड मैंने पॉकेट लगाया है तो पॉकेट वाली साइड ध्यान रखना है कि पॉकेट अंदर सिलाई में दबना नहीं चाहिए। देखिए साइड्स मैंने बंद कर ली है। अब हमें स्लिट्स बनानी है। देखिए जहाँ तक आपने स्टिच की है उसके 1 इंच ऊपर आपको एक कट लगाना है। कट लगाने के बाद यहाँ हमें गोलाई में स्लिट बनानी है, इसलिए पहले आप सिंगल स्टिच करें। देखिए स्लिट से मैंने स्टार्ट किया है। अब इस तरीके से कपड़े को सिंगल फोल्ड करना है। सिंगल फोल्ड करके हम पूरे में स्टिच कर लेंगे।
देखिए सिंगल फोल्डिंग करने के बाद अब हम इसे डबल फोल्ड करेंगे। स्लिट को इस तरीके से फोल्ड करके एक और स्टिच कर लें और स्लिट को तैयार करें। स्लिट बनाने के बाद अब हम कॉलर लगाएंगे। कॉलर के लिए देखिए पूरे नेक को हमें इस तरीके से अच्छे से फोल्ड करके और पकड़ना है। अब यहाँ से स्लिट बनाने के बाद यहाँ से हम कॉलर के लिए मेज़रमेंट लेंगे। पूरे में टेप को घुमाते जाएं और बिल्कुल एंड तक मेज़रमेंट ले लें। यहाँ 9 इंच का मेरा कॉलर बनेगा, डबल में 18 इंच का। उसके लिए मैंने ये कपड़ा लिया है, इसको इस तरीके से फोल्ड कर लें। अब फोल्ड करने के बाद यहाँ मैंने कैनवास नहीं यूज़ किया, इसलिए हम यहाँ पर पहले सिलाई का एक्स्ट्रा छोड़ेंगे। सिलाई का इस तरीके से छोड़ने के बाद यहाँ हमें 9 इंच पे मार्क करना है। 9 इंच पे मार्क करने के बाद यहाँ कॉलर की जो लंबाई है वो है हमें 3.5 इंच लेनी है। 3.5 इंच पे मार्क करने के बाद इस तरीके से एक बॉक्स रेडी कर लें। अब यहाँ पर हम करीब आधा इंच तक छोड़ देंगे। आधे इंच पर इस तरीके से मार्क कर लें और यहाँ हल्की सी गोलाई दे दें। अब पहले इस कॉलर की कटिंग कर लें। अब देखिए यहाँ से हमने गोलाई बनाई है, वहाँ से एक बार कॉलर की मेज़रमेंट ले लें। यहाँ 9 इंच पे हमें मार्क करना है, इतना हमें कॉलर चाहिए। अब इसमें भी सिलाई का एक्स्ट्रा छोड़ के और बाकी कपड़े को कट कर लें। अब हमें कॉलर को यहाँ ऊपर की तरफ से पूरा स्टिच कर लेना है। स्टिच करने के बाद इस कॉलर को सीधा कर लें। देखिए यहाँ कॉलर के नीचे की तरफ मैंने करीब आधा इंच छोड़ दिया है, ये हमारा सिलाई में जाएगा। अब देखिए कुर्ती को मैंने सीधा रखा है। सीधा रख के कॉलर को हम इस तरीके से सेट करेंगे और यहाँ पूरे नेक पर इसे स्टिच करेंगे। कॉलर को बिल्कुल लूज छोड़ें और यहाँ पूरे नेक पर दूसरी स्लिट तक, सामने वाली स्लिट तक हमें इस कॉलर को फिक्स करना है। अब कुर्ती को घुमा दें। अब कॉलर को हम अंदर की तरफ इस तरीके से फोल्ड करके यहाँ किनारे पर सिलाई करेंगे और कॉलर को कंप्लीट करेंगे।
बहुत ही आसान है ये पठानी कुर्ता बनाना, ये काफ़ी फैशन में है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। पठानी कुर्ता हमारा पूरा रेडी हो चुका है। जो फ्रंट स्लिट है वहाँ आप चाहें तो आधी बंद कर सकते हैं, आधे तक सिलाई लगा के, और यहाँ पूरे में हम बटन्स लगा देंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और कमेंट करना ना भूलें। Thank you watching for this video.